प्रिय दोस्तों नमस्कार। आप हमारे साथ Satya Vachan बाइबल अध्ययन में हैं और मैं आपका इस प्रसारण में स्वागत करता हूं। आशा है कि आप कुशल पूर्वक हैं और वचन की शिक्षा का आनंद लेते हुए परमेश्वर की बातों को सीख रहे हैं। दोस्तों, आपको याद होगा कि हम इन दिनों तीमुथियुस की पहली पत्री पर अध्ययन कर रहे हैं और आज हम पहले अध्याय के तीसरे पद से आरंभ करेंगे। मित्रों, एक मनुष्य जो इस पृथ्वी पर जन्म लेता है उसकी मुख्य आवश्यकता क्या है? रोटी, कपड़ा, मकान, नौकरी, धन दौलत आदि। यह कहना गलत नहीं है, पर इन सब के ऊपर प्रत्येक मनुष्य की आवश्यकता है पापों की क्षमा, या जिसे हम मोक्ष और उद्धार भी कहते हैं। अगर किसी मनुष्य को मोक्ष प्राप्त ना हो, अर्थात उसके पास पापों की क्षमा ना हो, तो उसके लिए कोई आशा नहीं है। आशा नहीं है का अर्थ है कि इस संसार से कूच करने के बाद या मरने के बाद उसे परमेश्वर द्वारा स्थापित स्थान स्वर्ग में जगह नहीं मिल सकती। एक मनुष्य को इस संसार में रहते हुए ही उसकी तैयारी करना आवश्यक है। पर पौलुस यहाँ जिन बातों की चर्चा कर रहा है वे उन सिद्धांतों के संदर्भ में हैं जो उद्धार पाए लोगों के मध्य अनुचित है। एक बात सिद्ध है कि हमें उद्धार या पापों की क्षमा के लिए किसी रीति विधि की नहीं, पर केवल विश्वास की आवश्यकता है, और वह भी प्रभु यीशु मसीह पर। तो चलिए मित्रों, हम उन प्रथाओं के संदर्भ में, उसके संबंध में जानते हैं जो कलीसिया में होना और नहीं होना चाहिए, और अपने अध्ययन को आरंभ करते हैं।
मित्रों, आइए आज हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ेंगे और पहला तीमुथियुस की पत्री एक अध्याय उसके तीन पद से अपने अध्ययन को आरंभ करेंगे। आपको स्मरण होगा कि हमने पहला तीमुथियुस की पत्री के प्रस्तावना में देखा था कि यह पत्री कलीसिया के विश्वास के अंगीकार और आचरण से संबंधित निर्देशन है। आपके आचरण के उचित होने से पहले आवश्यक है कि आपका विश्वास उचित हो, अनुचित विचार मन में हो और आपका आचरण उचित हो, यह तो कदापि संभव नहीं है। एक बार कोई मुझसे शिकायत कर रहा था।
यदि कोई वाहन चालक स्त्री चौराहे पर अपना हाथ खिड़की से बाहर निकाले तो इसका अर्थ है कि उसके वाहन की खिड़की खुली है और अन्य कुछ नहीं। आप सोच नहीं सकते कि वह क्या करेगी, क्योंकि वह कभी-कभी बाएं मुड़ने का संकेत देकर दाहिने मुड़ जाती है और कभी वह दाहिने मुड़ने का संकेत देकर बाएं मुड़ जाती है। यह बड़े दुख की बात है कि मनुष्य उचित कार्य करने का दिखावा करता है, जबकि उसके विचार उचित नहीं होते हैं। मेरे मित्रों, ऐसा दिखावा अधिक दिन तक नहीं चल पाता है। तो आइए हम आगे बढ़ते हुए देखेंगे झूठी शिक्षाओं के विरुद्ध चेतावनी। पहला तीमुथियुस की पत्री एक अध्याय उसके तीन पद में लिखा है, जैसे मैंने मकिदुनिया को जाते समय तुझे समझाया था कि इफिसुस में रहकर कुछ लोगों को आज्ञा दे कि अन्य प्रकार की शिक्षा ना दें। ध्यान दीजिए, कुछ लोगों को आज्ञा दे कि अन्य प्रकार की शिक्षा ना दें। गलातिया प्रदेश की कलीसियाओं को पौलुस ने लिखा था कि दूसरा कोई सुसमाचार नहीं है, क्योंकि यहूदी विश्वासी सुसमाचार को अपनी समझ के अनुसार प्रस्तुत कर रहे थे। यही कारण है कि पौलुस ने उन्हें लिखा कि सुसमाचार एक ही है और शिक्षा भी एक ही है। स्थानीय कलीसिया की शिक्षा क्या होनी चाहिए? वही जो आरंभ में थी। पिंतेकोस्त के दिन की घटना के बाद लिखा है कि वे प्रेरितों की शिक्षा सुनते थे। यह स्थानीय कलीसिया के चार चरित्रों में से एक है। पहला है प्रेरितों की शिक्षा, दूसरा है सहभागिता, तीसरा है प्रार्थना और चौथा है रोटी तोड़ना। प्रत्यक्ष कलीसिया के ये चार गुण हैं। यदि किसी कलीसिया की शिक्षा प्रेरितों की शिक्षा नहीं है तो वह कलीसिया मसीह की सच्ची कलीसिया नहीं है। मैं मानता हूं कि हमारी व्याख्या में अनेकता हो सकती है, जो शिक्षाओं के कुछ परिप्रेक्ष्यों में मतभेद उत्पन्न करती है। मैं एक बार किसी प्रसिद्ध पेंतिकोस्टल पासवान के साथ भोजन कर रहा था और हम अपनी परस्पर सहमति और असहमति पर चर्चा कर रहे थे और वास्तव में अंतर ऐसा गंभीर नहीं था जैसा कुछ लोग सोचते हैं। अंत में उन्होंने मुझसे कहा, हम कितनी बातों में सहमत हैं और विशेष करके आधारभूत बातों में। अतः हमें उन मुद्दों पर बीच में दीवार खड़ी नहीं करना है जो अनावश्यक है।
उनके इन विचारों से मुझे अत्यधिक प्रसन्नता हुई। मुझे दुख है कि सब मेरे समान नहीं सोचते हैं। निश्चय ही हमें प्रेरितों की शिक्षा पर चलना चाहिए। ये विश्वास के आधारभूत तथ्य हैं। प्रेरितों ने धर्मशास्त्र के समग्र एवं शाब्दिक प्रेरणा और परमेश्वर के वचन की अखंडता एवं अचूकता की शिक्षा दी है। उन्होंने प्रभु यीशु के परमेश्वर होने की शिक्षा दी। हम इसी पत्री में देखेंगे कि पौलुस के मन में प्रभु यीशु के प्रति कैसा विचार था। कुछ विचारकों का कहना है कि उसने प्रभु यीशु के परमेश्वर होने की शिक्षा नहीं दी, परंतु इस विषय पर पौलुस दिन के सूरज के समान स्पष्ट है। उसने प्रभु यीशु के ईश्वरत्व की स्पष्ट शिक्षा दी है। इस अध्याय में भी वह कहता है, पिता परमेश्वर और हमारे प्रभु मसीह यीशु की ओर से। तो वह प्रभु यीशु को परमेश्वर के साथ ही जोड़ता है और स्पष्ट करता है कि प्रभु यीशु मसीह ही परमेश्वर है। कहता है कि इफिसुस में रहकर पौलुस तीमुथियुस को इफिसुस में छोड़कर मकिदुनिया आ गया था। इफिसुस एक महत्वपूर्ण शहर था और पौलुस ने अन्य स्थानों की तुलना में वहां सबसे अधिक समय व्यतीत किया था। वहां उसने वृहत सेवा की थी। तीमुथियुस को इफिसुस के विश्वासियों को सिखाना था कि वे सुसमाचार की अपेक्षा अन्य कोई शिक्षा न दें, क्योंकि यदि कलीसिया की शिक्षा उचित न हो तो वह कलीसिया नहीं है, चाहे उनके पास कितने भी प्राचीन सेवक, पासबान, संगीत निर्देशक, गायन मंडली और संडे स्कूल हों। उनकी शिक्षा वही होनी चाहिए जो प्रेरितों की थी। हम पहला तीमुथियुस की पत्री एक अध्याय उसके चार पद में पढ़ते हैं। लिखा है, और उन कहानियों और अनंत वंशावलियों पर मन न लगाएं जिनसे विवाद होते हैं, और परमेश्वर के उस प्रबंध के अनुसार नहीं जो विश्वास पर आधारित है। वैसे ही फिर भी कहता हूं। ध्यान दीजिएगा, कहता है उन ऐसी कहानियों। इफिसुस उस युग के गौण धर्मों का महान केंद्र था। वहां हद्रियन, ट्राजन और डायना के मंदिर थे जो यूनानी कपोल कथाओं के आधार पर स्थापित किए गए थे। इफिसुस के मसीही विश्वासियों को इनसे दूर रहना था। कहानियों से पौलुस का अभिप्राय संभवतः दंत कथाओं, या मान्यताओं से था, जिसने पुराने नियम को कपोल कल्पित कथाओं से जोड़ दिया था। आज भी हमारी कुछ सेमिनरियां इन्हीं विचारों पर आधारित हैं। उनके विचार में उत्पत्ति की पुस्तक एक काल्पनिक पुस्तक है और उसके नायक यथार्थ में थे ही नहीं। परंतु आज पुरातत्व की खुदाइयों से उसके प्रमाण मिलने के कारण मुक्त विचारक इस दृष्टिकोण से पीछे हट गए हैं। आगे कहता है, अनंत वंशावलियों। यह शायद उस शिक्षाओं के संदर्भ में है कि कलीसिया यहूदियों की अगली पीढ़ी है और अलग युगों में मनुष्यों के साथ परमेश्वर के व्यवहार को स्वीकार नहीं करती है। ऐसी शिक्षा परमेश्वर की योजना में इसराइल और कलीसिया की स्थितियों के विषय में उलझन उत्पन्न करती है। मेरे मित्रों, उस युग में यूनानी भी गलत शिक्षा दे रहे थे कि परमेश्वर से मनुष्य की उत्पत्ति है। मूल स्रोत से एक मनुष्य उत्पन्न किया गया जिसने एक और मनुष्य की रचना की और इस प्रकार यह श्रृंखला चलती गई। वे यीशु को इसी श्रृंखला में कहीं रखते थे कि वह भी इसी प्रकार एक सृजित प्राणी है। यह आरंभिक कलीसिया की एक झूठी शिक्षा थी। कहता है, जिनसे विवाद होते हैं और परमेश्वर के उस प्रबंध के अनुसार नहीं जो विश्वास पर आधारित है। पौलुस के कहने का अर्थ यह है कि यह झूठी शिक्षाएं विश्वास का निर्माण नहीं होने देती हैं। आज हम मुक्त विचारवादी कलीसियाओं में इसका फल देख सकते हैं। उनके वर्षों के अविश्वास ने कठोर निर्दयी मनुष्य बना दिए हैं, जिनमें विश्वास की अथाह कमी है। उन्होंने परमेश्वर के वचन का परित्याग किया है और उन कलीसियाओं में इसका परित्याग देखकर विश्वास नहीं होता है। पहला तीमुथियुस के पत्र एक उसके पांच में लिखा है, आज्ञा का सारांश यह है कि शुद्ध मन और अच्छे विवेक और कपट रहित विश्वास से प्रेम उत्पन्न हो। ध्यान दीजिएगा, शुद्ध मन से प्रेम उत्पन्न हो। पौलुस यहाँ फिर इस युवा प्रचारक को पत्र में घनिष्ठता से संबोधित कर रहा है जिसे आप कलीसियाओं को लिखे उसके पत्रों में नहीं पाते हैं। वह तीमुथियुस को कह रहा है कि कलीसिया में जो भी सिखाया जाए उसमें शुद्ध मन से प्रेम प्रकट हो। शुद्ध मन हमारे पुराने स्वभाव के विपरीत। इसका अर्थ है कि प्रभु यीशु में जिस विश्वासी को धर्मी गिना गया है वह अब आत्मा का फल प्रकट कर सकता है। प्रेम एक फल है। हम आगे देखते हैं कलीसिया को तीन फल प्रकट करना आवश्यक है। पहला, विश्वास। परमेश्वर और परमेश्वर के वचन में विश्वास।
दूसरा, प्रेम। प्रेम शब्दों से प्रकट नहीं होता है। प्रेम मनुष्य के प्रति सक्रिय चिंता करता है, अर्थात किसी की पीठ के पीछे न तो उसकी बुराई करना और न ही उसकी किसी प्रकार हानि करना। मैं एक ऐसी कलीसिया को जानता हूं जिसने अपने पासबान की हानि करने का यथासंभव प्रयास किया। उनकी यह बात अनुचित थी कि वह पासबान परमेश्वर के वचन की शिक्षा नहीं देता है। वह निश्चय ही परमेश्वर का वचन सुनाता था। वे उसकी पीठ पीछे बुराई करके भी प्रेम करने की डींग मारते थे। यह कैसा ढोंग है। प्रेम कहने की नहीं, करने की बात है। प्रेम प्रकट होना चाहिए, दिखना चाहिए। कलीसिया के जीवन में विश्वास का प्रदर्शन होना चाहिए। जी हाँ, कलीसिया में प्रशासन और पदाधिकारी होना अच्छा है, परंतु शासन पद्धति के कारण मतभेद उत्पन्न नहीं होना चाहिए। यदि कलीसिया में विश्वास और प्रेम नहीं है तो आपके पास एक इमारत की अपेक्षा और कुछ नहीं है। किसी प्रकार की एक धार्मिक सभा मात्र ही है। यदि विश्वास और प्रेम का वहां प्रदर्शन है तो शासन पद्धति कैसी भी हो उसका कोई महत्व नहीं है। तीसरी बात है शुद्ध विवेक। मेरे विचार में विवेक एक विश्वासी के लिए अच्छा मार्गदर्शक नहीं है, परंतु फिर भी विश्वासी में शुद्ध विवेक होना आवश्यक है। क्या आप रात को सोते समय दिन में किसी काम के करने या किसी बात के मुंह से निकलने के बारे में खेदित होते हैं? अनेक संवेदनशील विश्वासी ऐसे होते हैं। मुझे एक बार किसी ने फोन किया, वह रो रहा था। उसने कहा, मैंने आपके विषय एक ऐसी बात कह दी है जो मुझे नहीं कहना चाहिए था। मैं आशा करता हूं कि आप मुझे क्षमा करेंगे। मुझे तो इस बारे में कुछ भी मालूम नहीं था, परंतु स्पष्ट है कि वह सो नहीं पा रहा था। संवेदनशील विवेक होना अच्छा है। कुछ लोगों का विवेक गर्म लोहे से दागा गया है। वह अच्छे और बुरे में अंतर नहीं जान पाते हैं। ये तीन अद्भुत गुण पौलुस कहता है कलीसिया के फल हैं। पहला तीमुथियुस की पत्री एक अध्याय उसके छह पद में आगे लिखा है, इनको छोड़कर कितने लोग बकवाद की ओर भटक गए हैं। ध्यान दीजिए, बकवाद।
बकवाद, खोखली बातें, सुंदर शब्द, आकर्षक भाषा। कुछ लोग आपको मक्खन लगाएंगे, आपकी पीठ थपथपाएंगे, परंतु उसका अर्थ कुछ नहीं निकलेगा। वे केवल बातें ही बातें होंगी। पहला तीमुथियुस एक उसके सात पद में आगे लिखा है, और व्यवस्थापक तो होना चाहते हैं, पर जो बातें कहते और जिनको दृढ़ता से बोलते हैं उनको समझते भी नहीं। पौलुस सीधी बात कह रहा है। वह स्पष्ट कह रहा है कि कुछ लोग झूठी शिक्षा दे रहे हैं। वे बड़े विश्वास के साथ सिखाते हैं, वे परमेश्वर के वचन का त्याग करते हैं और स्वयं ही नहीं जानते कि क्या कह रहे हैं। तब हम देखते हैं पहला तीमुथियुस एक उसके आठ पद, यहाँ पर लिखा है, पर हम जानते हैं कि यदि कोई व्यवस्था को उचित रीति से काम में लाए तो वह भली है। मेरे मित्रों, इस भाग में पौलुस विश्वासियों को झूठी शिक्षाओं के प्रति सावधान करते हुए गौण धर्मों और प्रतिमा आराधना का उल्लेख करता है, जो तीमुथियुस के कार्य क्षेत्र इफिसुस में बहुतायत से प्रचलित थी। उसने उस झूठी शिक्षा के विरुद्ध भी चेतावनी दी, जो पुराने नियम को मात्र एक कपोल कल्पित कथा कहती थी। अब वह विधि पालकों के विरुद्ध चेतावनी देता है। वे कहते थे कि उद्धार के लिए और उद्धार पश्चात पवित्रता हेतु व्यवस्था पालन आवश्यक है। व्यवस्था एक उद्देश्य निमित्त प्रबंध था। परमेश्वर ने व्यवस्था उद्धार के साधन स्वरूप नहीं दी थी। व्यवस्था तो हमारे पाप को उजागर करके हमें दोषी ठहराती है। उसका उद्देश्य है कि हमें उद्धार की व्यवस्था का बोध करवाए। व्यवस्था के अधीन तो सर्वोत्तम सदाचारी भी दोषी हैं, परंतु सुसमाचार में प्रभु यीशु में विश्वास करके बुरे से बुरा मनुष्य भी धर्मी ठहराया जाता है। एक पापी कर्मों के आधार पर उद्धार नहीं पाएगा, क्योंकि वह सुकर्मी नहीं हो सकता है। पौलुस ने रोम की कलीसिया को लिखा, रोमियो के पत्री आठ अध्याय उसके आठ पद में, जो शारीरिक दशा में है वे परमेश्वर को प्रसन्न नहीं कर सकते। अतः परमेश्वर को अपने प्रयासों से प्रसन्न कर देना परमेश्वर के वचन के विपरीत है। उसे प्रसन्न करना असंभव है, क्योंकि आप उसकी अनिवार्यताओं को कभी पूरा नहीं कर पाएंगे। कर्मों से तो उद्धार असंभव है, परंतु उद्धार से कर्म संभव है। इफिसियों को लिखे पत्र अध्याय दो उसके आठ से दस में पौलुस इसे स्पष्ट करता है।
क्योंकि विश्वास के द्वारा अनुग्रह ही से तुम्हारा उद्धार हुआ है, और यह तुम्हारी ओर से नहीं वरन परमेश्वर का दान है, और न कर्मों के कारण ऐसा ना हो कि कोई घमंड करे, क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं और मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सृजे गए जिन्हें परमेश्वर ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया है। पर हम जानते हैं कि यदि कोई व्यवस्था को उचित रीति से काम में लाए तो वह भली है। जी हाँ, व्यवस्था परमेश्वर की इच्छा प्रकट करती है। वह नैतिकता में सर्वोच्च है। नैतिक आचरण के लिए तो वह अति उत्तम है, परंतु मनुष्य के उद्धार में सक्षम नहीं है। वह पापी का उद्धार नहीं करवा सकती है, परंतु वह उसे सुधार सकती है, उस पर प्रकट कर सकती है कि वह एक पापी है। उसका यही उद्देश्य है। मेरे मित्रों, हमने यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात को देखा है कि हम अपने कर्मों के द्वारा उद्धार नहीं पा सकते, अर्थात हमें मसीह यीशु के पास आना होगा, क्योंकि वह चाहता है कि हम उसके द्वारा उस उद्धार को प्राप्त करें, क्योंकि यह सिर्फ अनुग्रह के द्वारा प्राप्त होती है। क्या आप चाहते हैं कि आप भी उस उद्धार को प्राप्त करें? यदि हाँ, तो आज समय है कि आप प्रभु यीशु के पास आएं, क्योंकि वह आपका उद्धार करना चाहता है। परमेश्वर आप सबको इस वचन के द्वारा आशीष दे।
मित्रों, हमने कलीसिया के चार मुख्य चरित्र को जाना कि हमें शिक्षा, सहभागिता, प्रार्थना और रोटी तोड़ने को प्राथमिकता पर रखना है। आरंभ में कलीसिया के लिए यही मुख्य चरित्र थे। वचन की शिक्षा यदि हमें प्राप्त ना हो तो हम मार्ग से भटक सकते हैं, क्योंकि संसार गलत शिक्षाओं से भरा हुआ है। हम विश्वासियों के लिए एक ही पाठ्य पुस्तक है, टेक्स्ट बुक है, और वो है परमेश्वर का वचन बाइबल। हम इस प्रसारण के द्वारा उसी पर बल देते हैं ताकि आप वचन में दृढ़ बने रहें। सहभागिता का अर्थ है वचन में साथ-साथ बढ़ना और एक दूसरे की आत्मिक उन्नति के लिए उपलब्ध रहना। दूसरी तरफ प्रार्थना का माध्यम है या अर्थ है कि जिसके द्वारा हम अपने निवेदनों को परमेश्वर के सामने रखते हैं। दोस्तों, प्रार्थना केवल अपनी आवश्यकताओं को परमेश्वर के सामने रखना नहीं है, पर संसार में परमेश्वर के हस्तक्षेप के लिए निवेदन करना है। जब आप दूसरों के लिए हृदय की सच्चाई से प्रार्थना करते हैं, तब आप परमेश्वर के सामने अपने प्रेम और भाईचारे को प्रकट करते हैं।
एक साथ रोटी तोड़ना अर्थात वचन में एक साथ सहभागिता एक विश्वास का प्रगटीकरण है कि हम सब प्रभु में एक हैं और हम में कोई अंतर नहीं। कलीसिया को इन चार चरित्रों को अपने फल के द्वारा प्रकट करना होता है, जो विश्वास, प्रेम, शुद्ध विवेक है। आज कलीसिया और विश्वासियों में इसकी कमी पाई जाती है। बहुत से लोगों का विवेक शुद्ध नहीं है, उनके मन में एक दूसरे के लिए कपट है और वे स्वयं को विश्वासी कहते हैं। मित्रों, आइए हम इन फलों के द्वारा अपने विश्वास, प्रेम और शुद्ध विवेक को प्रकट करने का प्रयास करें। आइए प्रार्थना करें। स्वर्गीय परमेश्वर पिता, प्रभु यीशु क्रिस्त के नाम से आपके सन्मुख में आते हैं। इस अद्भुत वचन के लिए और अध्ययन के लिए आपको धन्यवाद देते हैं, क्योंकि पिता आपने हमारे लिए ये व्यवस्था किया है कि हम आपके वचन की भेद भरी बातों को समझें और जानें, जिससे कि पिता परमेश्वर हमारा आत्मिक जीवन इस रीति का हो जो आप चाहते हैं। पिता, आज कलीसिया में जिन शिक्षाओं की आवश्यकता है, जिस सहभागिता की आवश्यकता है, जिस प्रेम की आवश्यकता है कि वे एक दूसरे के साथ भला व्यवहार करें, प्रभु अनुग्रह करना कि ये सारी बातें हमारी कलीसियाओं में बढ़ती चले जाएं। खास तौर से हमारे जितने भी दर्शक हैं उनके लिए विनती है कि प्रभु वे अपनी कलीसिया में इन चरित्रों को, इन गुणों को प्रकट करें, जिससे कि इनके द्वारा से दूसरे विश्वासी भी उस कार्य में, उस चरित्र में आगे बढ़ते चले जाएं। पिता, हमारी विनती को प्रभु यीशु क्रिस्त के नाम से आपके सन्मुख रखते हैं, इसलिए सुने और अपनी महिमा के लिए ग्रहण करें। आमीन। प्रिय दोस्तों, आपकी उपस्थिति के लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं। मुझे उम्मीद है कि आज के अध्ययन के द्वारा आपने कुछ नई बातों को सीखा होगा जो आपके लिए और कलीसिया के लिए उन्नति का कारण ठहरेंगे। यदि आपके पास कोई प्रश्न है या किसी विषय पर आप और गहराई से जानना चाहते हैं तो कृपया हमसे संपर्क करें, फ़ोन, sms या फिर पत्र का सहारा लें। अगले प्रसारण तक परमेश्वर के वचन में बने रहें और जिस विश्वास, प्रेम और शुद्ध विवेक की बात की गई है उसको अपने जीवन में और कलीसिया में बनाए रखें। प्रभु आपको आशीष दे।
आइए अब हम प्रश्नों को देखें। पिछले प्रश्न का उत्तर है सी, यीशु की क्रूस पर मृत्यु। परमेश्वर ने मनुष्य के पापों से उद्धार का मार्ग यीशु की क्रूस पर मृत्यु के द्वारा स्थापित किया। आज के अध्ययन पर आधारित प्रश्न है, पौलुस की शिक्षा के अनुसार तीन अद्भुत गुण विश्वास, प्रेम और खाली स्थान कलीसिया के फल हैं। ए शुद्ध विवेक, बी आशा, सी भलाई, डी प्रचार। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।